Hello friends, welcome back to our channel. So आज हम इस वीडियो में बात करेंगे टेक्स रेल और एक और ऐसे स्टॉक के बारे में जहां पर कि अभी रिवर्सल हुआ है और रिवर्सल बहुत ही बेहतरीन हुआ है। इससे पहले हम इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप सभी को और आपके सारे परिवार को हमारी तरफ से इस छोटी दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं और आप इसी तरह से प्यार बरसाते रहिएगा और मुझसे जुड़े रहिएगा। अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्विकली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। आज बात कर लेते हैं पहले स्टॉक के बारे में जो इसका नाम है टेक्स रेल। टेक्स रेल में आज क्या हुआ है, टेक्स रेल में एक बहुत ही अच्छा एक रिवर्सल हुआ है और रिवर्सल कहाँ से हुआ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जंक्चर से, जो है इसका टू हंड्रेड डेमा। टू हंड्रेड डेमा क्या है, टू हंड्रेड डेमा इसका था टू ज़ीरो टू पर और 202 से ही इसका रिवर्सल हुआ है। आज का लो अगर आप देखते हैं तो 203 था और 203 से मूव करके अब ये ऊपर चल दिया है। और अब अगर आपके पास पोजीशन इसमें है तो बनी रहेगा, इसमें जल्दबाजी मत कीजिएगा। अगर नई पोजीशन बनाना चाहते हैं, नई पोजीशन भी बना सकते हैं। अगर आप नई पोजीशन बनाना चाहते हैं और two thousand two hundred and seventeen के ऊपर मिल जाए तो वो एक अच्छी एंट्री पॉइंट होगा, क्योंकि वो फिर आपको सारे ही मूविंग एवरेजेस के ऊपर निकल जाएगा। क्योंकि अभी आप टू ज़ीरो थ्री जो है इसका टू हंड्रेड एमा है, टू ज़ीरो फोर पॉइंट फाइव इसका ट्वेंटी डेमा है और टू फोर्टीन इसका फिफ्टी डेमा, टू सेवनटीन इसका हंड्रेड डेमा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ टू हंड्रेड सेवनटीन के ऊपर निकलेगा तो ये सारे ही मूविंग एवरेजेस के ऊपर चला जाएगा और फिर इसमें अच्छी एंट्री होगी और इसमें सपोर्ट लेवल्स काफ़ी रहेंगे आपके लिए। बट अगर अभी भी पोजीशन बनाना चाहते हैं, अभी भी पोजीशन बना सकते हैं। अभी आपको सिर्फ और सिर्फ टू हंड्रेड के आसपास का स्टॉप लॉस ज़रूर लगा के रखना है, क्योंकि टू हंड्रेड के आसपास ही इसका टू, टू हंड्रेड डेमा भी है, टू हंड्रेड थ्री है प्रिसाइजली, बट टू हंड्रेड भी इसका एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट की तरह काम करना चाहिए। हालांकि इसने दो बार ज़रूर तोड़ा है टू हंड्रेड डेमा के ऊपर जाने के बाद भी, और डब्लू पैटर्न यहाँ पर बनाया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर डब्लू पैटर्न बनाया है और डब्लू पैटर्न बनाने के बाद अब जो है इसका ब्रेकआउट ऑलरेडी आ चुका है टू हंड्रेड टेन के ऊपर। तो अभी लगता नहीं है, डबल बॉटम बना के अभी आया ही है वहाँ पर one hundred eighty four, eighty five के आसपास। तो अब लगता नहीं है कि नीचे जाने की गुंजाइश है और ऊपर जाने की गुंजाइश ज़्यादा लगती है। हालांकि फिर भी कोई भी स्टॉप लॉस के बिना काम मत कीजिएगा, बिकॉज जिस तरह का मार्केट चल रहा है वो मार्केट आपको दोनों तरफ से सरप्राइज़ कर सकता है, नीचे की तरफ भी और ऊपर की तरफ भी। तो इसीलिए बिल्कुल स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाइएगा। अगर थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से आप पोजीशन बना रहे हैं तो हंड्रेड एंड एटी के आसपास, हाँ हंड्रेड एंड एटी टू के आसपास का स्टॉप लॉस लगाइएगा। हंड्रेड एटी टू स्टॉप लॉस के साथ आपको पहला पड़ाव two not two one four और दूसरा पड़ाव टू वन सेवन, और टू वन सेवन अगर निकल जाता है तो फिर इसमें अच्छी चाल देखने को मिलेगी। और जो इसको लेके जा सकता है पहला पड़ाव टू थर्टी, टू थर्टी निकलेगा तो टू फोर्टी, टू थर्टी एट और टू थर्टी एट के बाद इसमें टू फिफ्टी तक की चाल भी देखने को मिल सकती है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं, टू थर्टी, टू थर्टी एट और टू थर्टी एट के बाद टू फिफ्टी तक की चाल देखने को इसमें ज़रूर मिलेगी टेक्स रेल में। और ये सिर्फ और सिर्फ आपको जो इम्पोर्टेंस है, इम्पोर्टेंस है स्टॉप लॉस के का और स्टॉप लॉस। और दूसरी बात रिवर्सल ट्रेड है, ये जो हमने पहले भी बात की थी, रिवर्सल ट्रेड्स हमने काफ़ी सारे पकड़े हैं और काफ़ी अच्छे उन्होंने हमें पे बैक भी किया है, पैसा कमा के भी दिया है। तो इसी की श्रृंखला में टेक्सटाइल भी हो जाता है। टेक्सटाइल में अगर आप आर एस आई देखते हैं तो अभी भी आर एस I fifty four के आसपास है, तो अभी मोमेंटम अभी भी मिसिंग है। हालांकि हो सकता है कि इसमें आने वाले टाइम में अच्छा मोमेंटम देखने को मिले। अब ये हो जाता है डेली का चार्ट। एक बार इसको वीकली के चार्ट पर भी देख लेते हैं, वीकली के चार्ट पर कैसा प्लेस है। तो वीकली के चार्ट पर भी आपको दिखेगा कि जो जो इसमें सपोर्ट लिया है, आप देख सकते हैं तीन वीक की कैंडल का जो क्लोजिंग है वो एक लेवल के ऊपर है, जो लेवल है 197 का। 197 क्या है? 197 इसका 50 वीक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है और इसीलिए सपोर्ट यहाँ पर बड़ा ज़बरदस्त देखने को मिल रहा है। तो ये जो आप देखेंगे तीनों कैंडल में दो में नीचे विक बहुत अच्छी है और विक आ, मतलब यहाँ पर नीचे बाइंग सपोर्ट देखने को मिल रहा है यहाँ पर। और अब इसमें देखने को मिलेगा नेक्स्ट पड़ाव 218, जो इसका 20 वीक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। मैंने 217 बताया था जो इसका 100 डेमा है, but 20 week exponential moving average भी 218 के आसपास है और इसीलिए आप यहाँ पर अगर 218 के ऊपर 217 18 के ऊपर चलेगा तो इसमें अच्छी चाल देखने को मिल सकती है। और फिर इसमें 296 जो इसने हाई लगाया था वहाँ तक की चाल भी देखने को मिल सकती है आने वाले टाइम में। बट आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा 230, 230, 240, 250 ये कुछ लेवल्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, लेवल्स का ध्यान रखिएगा। और 250 के बाद तो फिर इसमें चाल तेज़ हो सकती है, 277, 280 के आसपास पहुंचेगा और फिर 296 का की जर्नी भी ये तय करेगा। अब इसमें वीकली के चार्ट पर अगर आप आरएसआई देखते हैं तो यहाँ पर भी 49 का आरएसआई है, तो यहाँ पर भी थोड़ा सा मोमेंटम ज़रूर मिसिंग है, बट अदरवाइज़ ये बिल्कुल आ, देखने में अच्छा लग रहा है। और 218 के ऊपर फिर वीकली चार्ट पर भी इसे सारे ही मूविंग एवरेज के ऊपर पहुँच चुके होगा। तो ये वीकली का चार्ट है। एक डिस्क्लेमर की ध्यान रखिएगा, इसमें मेरी कोई पोजीशन है नहीं, बट हो सकता है पोजीशन बनाऊँ, तो जो भी आप डिसीजन लीजिए अपने financial advisor से डिस्कस करके ही लीजिएगा, अदरवाइज़ नहीं। ये है वीकली का चार्ट। अब एक बार मंथली के चार्ट पर क्विकली देख लेते हैं, मंथली के चार्ट पर कुछ हर्डल है या कुछ सपोर्ट है। मंथली का चार्ट भी बहुत ही बढ़िया लग रहा है। इस मंथ में अगर आप देखते हैं, दो महीने से इसमें गिरावट देखने को मिल रही थी दस परसेंट और साढ़े तेरह परसेंट, ये दो महीने लगातार गिरावट आई है। अब ये थर्ड मंथ है जो कि अक्टूबर का मंथ है, यहाँ पर पॉजिटिव 1.4 परसेंट का रिटर्न दिया है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। इसी तरह से आपने देखेंगे तो ये पहले भी ऐसे ही कर चुका है कि इसने एक बड़ी रेड कैंडल बनाई फरवरी में, फिर मार्च में रेड कैंडल, उसके बाद ग्रीन कैंडल बनाया और उसके बाद तो इसने पीछे मुड़ के देखा नहीं है। और इसी तरह से अब फिर से चला है और चलने के बाद अभी फिर से दो रेड कैंडल और उसके बाद अब ये वापस से पॉजिटिव टेरिटरी में मूव करने लगा है।
मंथली के चार्ट पर एक और अच्छी चीज़ क्या है कि 62 का आरएसआई है, तो वो भी एक अच्छी चीज़ है। 62 के आरएसआई मतलब अभी भी मंथली के चार्ट पर चार्ट अभी डिस्टॉर्ट नहीं हुए हैं, चार्ट अभी भी ठीक ठाक लग रहे हैं। और मंथली के चार्ट पर एक और अच्छी चीज़ क्या है कि 20 मंथ एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी 170 के आसपास आ रहा है, जो कि इसने कभी छुआ नहीं है। तो ये टेक्स रेल का चार्ट पैटर्न अच्छा है। अगर आपके पास पोजीशन है तो बने रहेगा, नई पोजीशन बनाना चाहते हैं तो 117 18 के ऊपर बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा कन्विक्शन होगा और उसके बाद आपको अच्छे लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो ये हो जाता है हमारा पहला चार्ट। अब हम बात करते हैं सेकंड चार्ट के बारे में, जो कि यहाँ पर भी रिवर्सल का ही अपॉर्चुनिटी है और 200 डेमा से ही वो भी रिवर्सल रिवर्स हुआ है और रिक्लेम किया है उसने 200 डेमा को। तो ये सेकंड चार्ट जो है वो है IRFC के का। IRFC भी एक रेलवे रिलेटेड स्टॉक ही है, रेलवे रिलेटेड कंपनी ही है और ये भी आप देखेंगे तो आप भी आज ही के सत्र में ये इसने अपना 200 डेमा को रिक्लेम किया है और इसके साथ साथ इसने अपने 20 डेमा को भी रिक्लेम किया है। तो 20 डेमा और 200 डेमा दोनों को एक साथ एक ही दिन में क्रॉस कर गया है। सिर्फ और सिर्फ दो हर्डल यहाँ पर भी है, जो है 157 और 162, 162 100 इसका 100 डेमा है और 157 इसका 50 डेमा है। तो अगर ये 162 के ऊपर चलना शुरू होगा तो इसमें अच्छी चाल देखने को मिलेगी और यहाँ पर ही 162 63 के आसपास ही अगर आप देखते हैं तो ये आपको यहाँ पर एक ब्रेकआउट देगा, क्योंकि ये इस तरह से चलेगा, यहाँ पर ब्रेकआउट देगा और उसके बाद आपको इसमें देखने में अच्छी चाल देखने को मिलेगी। और इसको हो सकता है कहाँ तक लेके जाए, तो इसको 192 193 तक की चाल देखने को इसे बिल्कुल मिल सकती है और 192 93 के आसपास ही इसमें ये हर्डल भी है, आप देखेंगे तो। इनफैक्ट यस, ये है इसका 190 पर ही इसका ये हर्डल है, ये देखिए। तो यहाँ पर ही हर्डल लेगा अगर ये 162 63 के ऊपर चलना शुरू होगा। और अगर आपके पास पोजीशन है तो अभी बनी रहेगा। सिर्फ और सिर्फ स्टॉप लॉस इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो कि 150 पर स्टॉप लॉस लगाएगा तो खोने को सिर्फ और सिर्फ तीन चार रुपये या चार पाँच रुपये ही है, बट इसे मिलने को अच्छी चाल देखने को मिल सकती है और 190 तक की चाल इसमें देखने को मिलेगी। 190 निकाल देगा तो फिर इसमें हो सकता है आपको देखने को मिले hundred ninety seven, ninety eight या फिर 200। 200 वाला लेवल भी इसमें बिल्कुल देखने को मिल सकता है। ये आपके सामने 200 का लेवल है। तो ये डेली का चार्ट है। डेली के चार्ट में बिल्कुल ओवरसोल्ड हो गया था ये चार्ट, और ओवरसोल्ड होने के बाद अब जाके इसने वापस से गेन करना शुरू किया है ट्रैक्शन, और आज के सत्र में भी काफ़ी अच्छी चाल देखने को मिली, ऑलमोस्ट आठ साढ़े आठ परसेंट का रिटर्न दिया है। और अगर आप आरएसआई भी देखते हैं तो 55 का आरएसआई है, तो यहाँ पर भी अभी ट्रैक्शन गेन कर रहा है और बिल्कुल अपने रडार पर आप रख सकते हैं। एक बार इसको वीकली के चार्ट पर भी देख लेते हैं, वीकली के चार्ट पर कैसा प्लेस्ड है। तो वीकली के चार्ट पर भी आपको दिखेगा कि आज ही के सत्र में इसने अपना 50 वीक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को रीगेन किया है। वीक ऑन वीक ये रेड कैंडल बनाता आ रहा था, ये देखिए किस तरह की गिरावट हो रही थी, बट अब जाके ये संभला है और अब संभलने के बाद अच्छी ग्रीन कैंडल बनाई है और ये ग्रीन कैंडल भी बहुत ही बढ़िया लग रही है इसमें। तो इसको ध्यान रखिएगा क्योंकि इसमें आपको अब जो है ये ब्रेकआउट आया है 146 के ऊपर, ये इसको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा 162। तो बिल्कुल लेवल्स बड़े सैक्रोसेंट हैं, जैसे मैं आपको डेली के चार्ट पर भी दिखाया था वही लेवल्स इसमें बिल्कुल वीकली के चार्ट पर भी दिख रहे हैं। अगर आपके पास पोजीशन है तो बिल्कुल बने रहेगा। 146 का स्टॉप लॉस लगाएगा, क्योंकि 150 बोला था मैंने, थोड़ा सा भी मीडियम टर्म होराइजन है जो कि वीकली का चार्ट पे हम देखते हैं, तो इसको 146 का स्टॉप लॉस लगाएगा और इसमें 162 तोड़ता है तो फिर इसमें लेवल देखने को मिलेगा 190 और 200 के। तो ये भी एक बढ़िया लग रहा है, वीकली के चार्ट पर भी अच्छा रिट्रेसमेंट दिखाया है अपना इसने। और आर एस आई देखते हैं तो 47 है, तो वीकली के चार्ट पर भी अभी मोमेंटम आना शुरू ही हुआ है। ये हो जाता है वीकली का चार्ट, बट ध्यान रखिएगा एक डिस्क्लेमर की तरह IRFC में मेरी कोई पोजीशन नहीं है, बट हो सकता है मैं पोजीशन बनाऊँ, तो जो भी आप डिसीजन लीजिएगा अपने financial advisor डिस्कस किए बिना बिल्कुल मत लीजिएगा। ये है वीकली का चार्ट। एक बार इसको मंथली के चार्ट पर भी देख लेते हैं। मंथली के चार्ट पर भी बिल्कुल सिमिलर सा आपको लग रहा होगा, ये एक हैमर सा बन रहा है और वही हैमर वहाँ पर भी बन रहा था टेक्स रेल में भी। और यहाँ पर आप देखेंगे सिर्फ डिफरेंस क्या है, यहाँ पर माइनस टू परसेंट का रिटर्न दिया है मंथली के चार्ट पर, जबकि टेक्स रेल में positive one point, I think one point five percent का रिटर्न दिया था जो हमने दिखा, दिखाया था। इसमें भी आप देखेंगे तो दो रेड कैंडल, दो महीने की रेड कैंडल बनी है अगस्त और सितंबर में, और अब जाके इसमें थोड़ा सा पॉजिटिव ट्रैक्शन आना शुरू हुआ है और वो पॉजिटिव ट्रैक्शन अभी ग्रीन कैंडल में कन्वर्ट नहीं किया इसको, बट हो सकता है कल के सत्र में इसमें ग्रीन कैंडल बन जाए और आपको बिल्कुल रिट्रेसमेंट दिख जाए। तो मंथली के चार्ट पर IRFC में भी अच्छा लग रहा है, 65 का आरएसआई है यहाँ पर भी, तो ये भी बहुत बढ़िया है। और अपना जो 20 मंथ एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है 122, उसको इसने छुआ नहीं है, तो ये एक बहुत पॉजिटिव है लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से। और आर एस आई 65 का भी पॉजिटिव है। तो ये दोनों ही जो स्टॉक्स हैं, दोनों ही चा, चार्ट्स हैं, बहुत ही बेहतरीन लग रहे हैं और रिवर्सल पैटर्न है, 200 डीमा से बाउंस बैक दिया है, वो बहुत अच्छा लग रहा है। 200 डीमा को बिल्कुल स्टॉप लॉस की तरह लगा के रख सकते हैं। तो ये मेरा व्यू जाता है दोनों पर, टेक्स रेल पर और IRFC पर। अगर आपके पास पोजीशन है तो बताइएगा कहाँ पर ले रखी है आपने पोजीशन। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see in the next video. Thank you so much for watching this video.